बीजेपी सांसद ब्रिजभूसन सिंग ने अपनी ही पार्टी के सांसद वरुन गाधी के खिलाप भढग गए और उन्होंने चेतावनी देदी ब्रिजभूसन ने वरुन गाधी के तेवर पर तंजिक करते हुए कहा कि बीजेपी किसी एक विव्यक्ति से नहीं चलती है वो उन्होंने कहा कि ग्रेमंत्री अमिशा ने इस्तिती पर काबू पाने के लिए खासा प्रयास किया है प्रधानमंत्री जी ने इसको संग्यान में लिया है और आपने प्रधानमंत्री जी का बगता पर सुना होगा फिर भी घड़ चुकी है और घट्रान इंदनिय है पहलवानों दोरा लगाये जा रहे है आरोपो पर बीजेपी सौंसन ने कहा कि मैंने पहले ही कह दिया था और अब धीरे धीरे इस्तिती साफ हो रही है बंगाल की खिलारियों ने रोते हुए वीडियो जारी किया है जिससे ये साफ हो गया है कि ये पॉलिसी को लेकर संगर चल रहा है उस समय मेरी बातें सच नहीं लग रही थे इस समय जिन प्रभावित खिलारियों के वीडियो आ रहे हैं इनकी असली पीडा क्या थी वह आज देश के समझ में आ गया है जो खिलाडियों की बीडियो आ रहे हैं विसेज करके प्रभावित होने वाले खिलाडियों की बीडियो आ रहे हैं आज वो खिलाडी जो धरने पर बैटे थे उनके बयान आ रहे हैं और तक जा रहे हैं तो आप सोच सकते हैं कि इनकी असली पीड़ा क्या थी वह आज देश के मैं पहले दिन बोला था पर बोला था कि यह मैंने बोला था कि नगर-णगर बनाम हो गए मेरे आसुब मैं उनका हो गया कि जिनका कोई पहरेदार नहीं थी पदलों भी आलोचक कैसे करते दर्ध पुरिष्टिक मेरा मैंने जो कुछ गाया उसमें करुणा था सिंगार नहीं थी कहने का मतलब मेरा क्या था बैप कमजूर के दरफ जाए हैं तो आज वो चीजे है, बहुत फूल करके मैं नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन आज वो चीजे जो मैंने पहले शुरू में व्यक्त की थी आज वो चीजे दिखाई पड़ रहे थी और सबको दिखाई पड़ रहे गोंडा में कारिकरम के दोरान ब्रिजबूसन सिंग ने अपने उपर लगे आरोपो पर कहा कि 7 महीने से मुझे दुनिया क्या क्या कह रही है मैंने पलट कर नहीं देखा और मैंने अपना काम भी नहीं बंद किया सारं महीने से दुनिया मुझे को काड़ा ता लई है मुझे इस कlarge 되면 मैं से दुनिया आराधार कि पहले लेकिन बंद काम कैंक पने नहीं बंद स्याव मेरे बच्चों, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, कि भुधियां क्या कर रही है, ये मद देखो, क्या कर रहे है, ये मद देखो, क्या आप कानूर का पारण कर रहे हो, क्या आप विद्याथी जीवन के करतत का जिर्मान कर रहे हो, क्या आप माँ भाब के सबनों को साकार कर रहे हैं, ये मद देखो, वहीं भी पक्ष के गटबंदन के सवाल पर बिर्जबोसन सिंग ने कहा कि इससे पहले कई गटबंदन हुए, पर वो सफल नहीं हुए, राष्टी अस्तर पर सिर्फ एकी पार्टी है और वो कॉंग्रेस है, एक समय था जब कॉंग्रेस के खिलाब गटबंदन होता था, और आज बीजेपी के खिलाब गटबंदन हो रहा है, उन्होंने कहा है कि राष्टी पार्टी, छेत्री पार्टीयों के गोद में जखकर बैठ चुकी है, नमस्कार, मैं हूं मानक गुपता, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें, और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें, ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें, तो जुड़े रहिए हमारे और देखके रहिए, News24